मल्चिंग पेपर का अगर आप उपयोग करना चाहते हैं, अगर आप मल्चिंग पेपर इस साल लगाने की योजना बना रहे हैं तो ये वीडियो आपके काम का हो सकता है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिए। आज के जो वीडियो में हम लोग बात मल्चिंग पेपर किस तरीके से होता है, उसकी कितनी लेंथ होती है, लंबाई कितनी थिकनेस होती है और क्या कीमत पड़ती है, उसके बारे में आज शॉर्ट वीडियो, छोटी सी जानकारी के बारे में आज हम बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि मल्चिंग पेपर जो होती है उसकी क्या बेनिफिट होती है। मल्चिंग पेपर स्पेशलिस्ट जो है वो घास को उगने से बचाता है, साथ ही साथ जो वाष्पीकरण होती है पानी मतलब नमी को बचाने का काम करता है। इसके साथ साथ जो कुछ कीट फंगस वगैरह जो रहती हैं ऊपर से जो नीचे की तरफ जो जाते हैं तो उनको भी रोकता है, कहीं ना कहीं इंसेक्ट को रोकने का भी काम करता है। इस तरीके से इसमें और बहुत सारे गुण होते हैं, क्योंकि आप इसमें ड्रिप वगैरह लगाते हैं तो इसकी जड़ें जो है काफ़ी समय तक जीवित रहते हैं और काफ़ी समय तक हमको फसल की उत्पादन प्राप्त होती है। और घास वगैरह न होने के चलते जो है जो फसल के साथ उनकी प्रतिस्पर्धा रहती है वो कम होती है और कहीं ना कहीं हमें अच्छे फसल उत्पन्न होता है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जो मल्चिंग पेपर होती है, इसकी जो कलर वगैरह किस किस तरीके से होते हैं। सबसे जो कॉमन चलता है, सबसे ज़्यादा जो उपयोग किया जाता है वो है ब्लैक और सिल्वर कलर वाला। ब्लैक कलर को ज़मीन के नीचे रखा जाता है, सिल्वर कलर को ऊपर की तरफ रखा जाता है। ये अच्छे से रिफ्लेक्ट होते हैं और रिफ्लेक्शन होने के कारण जो है इंसेक्ट वगैरह उससे चले जाते हैं। तो ये जो आप रोल आप देख रहे हैं मल्चिंग पेपर का, ये जो मेरे पास पड़ा है, मैं सबसे पहले इसकी जो है चौड़ाई की बात करूं तो ये चार फीट का चौड़ाई वाला है। ये मल्चिंग पेपर ढाई से लेके पाँच फीट के चौड़ाई के हिसाब से आती है। आपका जो मेड़ होता है वो कितना बड़ा है उस हिसाब से आप इसमें ले सकते हैं। मेरा वाला जो आप देख रहे हैं चार फीट की चौड़ाई वाला है। उसके बाद इसकी कलर की बात करें तो ये ब्लैक एंड सिल्वर है, नीचे साइड ब्लैक ऊपर साइड सिल्वर है और इसकी थिकनेस जो है वो लगभग 25 माइक्रोन की है। थिकनेस जो होती है वो 21 माइक्रोन से लेके लगभग 200-250 माइक्रोन तक आती है। वो अलग-अलग फसल के लिए होती है। और मैं एक चीज़ आपको बता दूं, हम जो जो कॉमन जो यूज़ करते हैं वो 25 से लेके 30 माइक्रोन का जो मल्चिंग पेपर है वो काफ़ी अच्छा रहता है। 25 से 30 मतलब 27 माइक्रोन, इस तरीके से अलग-अलग तरीके से आते हैं। तो 25 से 30 माइक्रोन का जो रहता है वो एक फसल के लिए काफ़ी अच्छा होता है। मल्चिंग पेपर का जो थिकनेस होती है तो थिकनेस के हिसाब से उसकी वैलिडिटी होती है। जैसे कि मैं आपको उदाहरण स्वरूप बताता हूँ, अगर आप 21 माइक्रोन का लेते हैं तो वो लगभग 4 से 6 महीना तक जो टिकता है, और आप 25 से लेके 27 तक का लेते हैं तो वो लगभग 8 महीने आसपास चल जाता है, और 30 माइक्रोन का लेते हैं तो लगभग वो साल भर चलता है। कहने का मतलब ये रहता है कि जैसे हम लोग एक मोटा मतलब जिसका थिकनेस ज़्यादा है उसको हम लोग एक बार यूज़ करते हैं तो एक फसल के बाद उसको उखाड़ के अगले फसल भी हम लोग ले सकते हैं। तो आप अगर अगले फसल का भी उसी उसी मल्चिंग पे आपका प्लानिंग है तो आप जो थिकनेस है उस हिसाब से आप उसको बढ़ा सकते हैं। इसके बाद बात होती है कि इसकी कीमत क्या होती है। इसकी कीमत मैं आपको बता दूं, जो 22 माइक्रोन की होती है उसकी लगभग 1800 से 2000 रुपये पड़ता है, और लगभग 25 माइक्रोन की जो होती है वो लगभग आपको 1990 से 2100 रुपये के आसपास पड़ती है। और जो 27 माइक्रोन की होती है वो 2150 से लेकर लगभग आपको 2200 रुपये आसपास पड़ जाती है। और जो 30 माइक्रोन की होती है वो लगभग आपको चौबीस सौ से लेकर अट्ठाईस सौ रुपये के हिसाब से आप जितना ज़्यादा क्वांटिटी मंगाएँगे उस हिसाब से कम ज़्यादा अब ये होता है। इसकी लंबाई जो रहती है चार फीट चौड़ाई और इसकी जो लंबाई है वो लगभग 1200 फीट मतलब 400 मीटर इसकी लंबाई है। वो जो आप मल्चिंग जो आप मेरे पास जो देख रहे हैं ये वाला मल्चिंग का, तो इस तरीके से मल्चिंग का कीमत और इस तरीके से उसकी लंबाई वगैरह रहती है। तो इन फ्यूचर अगर आपका प्लान कभी बनता है कि मल्चिंग पेपर लगाने का, तो इसका आप जो है ध्यान रखिए कि आपको कौन से कलर चाहिए और कितनी चौड़ाई वगैरह चाहिए। एक चीज़ और होती है कि इसमें हमको होल करना रहता है, तो अगर आप चाहते हैं, अगर आप ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो कंपनी से आप इसमें होल भी करवा सकते हैं। जो चार बाई चार सौ मीटर का है तो इसमें आप होल कराने का आपको सौ रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज पड़ता है। सौ से डेढ़ सौ रुपये लोग एक्स्ट्रा चार्ज लेते हैं। हर एक कंपनी की अलग अलग होती है। तो अगर आप डायरेक्ट कंपनी से लेते हैं तो आप वहाँ चाहें तो अपने हिसाब से उसमें होल भी करवा सकते हैं, नहीं तो आप अपने जुगाड़ के माध्यम से भी इसको होल कर सकते हैं। तो इतनी सी जानकारी है मल्चिंग के लिए, और ये वाला वीडियो मेरे को लगता है कि आपके कुछ काम आया होगा, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।